ट्रेडर्स एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है, थोड़ा सा लेट हो गए हम। लॉजिक क्या है ट्रेडर्स, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। 504.40 पे शॉर्ट किया है, 80 क्वांटिटी हमने शॉर्ट किया है। कहाँ स्टॉप लॉस लगाता हूँ, कहाँ टारगेट लगाता हूँ, मैं आपको सब कुछ एक्सप्लेन करता हूँ। आप बोल सकते हो कि ये थोड़ा सा प्लेन सेटअप के ऊपर मैंने काम किया हुआ है, क्योंकि एक्चुअली मुझे शॉर्ट करना चाहिए था अराउंड 535 के आसपास, तो मैंने 20-30 पॉइंट्स नीचे शॉर्ट किया हुआ है। रीज़न बिहाइंड that, retrace नहीं कर रहा है और अपॉर्चुनिटी अच्छी लग रही थी, अट्रैक्टिव लग रही थी, तो इसलिए मैंने यहाँ पर ये लेवल्स पे शॉर्ट किया हुआ है। 1600 के आसपास, 1400 के आसपास लॉस चल रहा है। स्टे ट्यून, मैं आपको अपडेट करता हूँ। ट्रेडर्स, ये फॉल के बाद, जैसे कि मैंने आपको बताया, फॉल के बाद रिट्रेसमेंट, रिट्रेसमेंट देखिए फाइनली इसने अब यहाँ पर किया था। एक्चुअल में अगर हम देखते हैं तो ये ब्रेकडाउन है अपना, ठीक है। फॉल इसने हमें लाइक आप बोल सकते हो कि फॉल के बाद रिट्रेसमेंट जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था यहाँ पर फाइनली आया। ये लेवल्स पे एक्सपेक्ट कर रहा था, नहीं हुआ, ये लेवल्स पे एक्सपेक्ट कर रहा था, नहीं हुआ। फाइनली देखो यहाँ पर रिट्रेसमेंट आया एंड इसने अपसाइड रिट्रेसमेंट दिखाया। देखिए फॉल के बाद, ये फॉल के बाद रिट्रेसमेंट एंड फिर अब ये फॉल कर रहा है। ओके, तो लेट्स सी। देखिए फर्स्ट टाइम यहाँ पर इसने ट्राई किया था जीओटी के हिसाब से, नहीं हुआ, अपसाइड मोमेंटम आया। फाइनली ये हम लोग देख रहे हैं ऐसा ब्रेकडाउन आया हुआ है। अब यहाँ से वो फॉल कर सकता है। ये लेवल्स पे काफी डिस्ट्रीब्यूशन दिख रही है मुझे, सेल ऑफ दिख रहा है अपर लेवल्स पे। लेट्स से ये लेफ्ट शोल्डर हो गया, ये हेड शोल्डर हो गया, लाइक ये हेड हो गया और ये राइट शोल्डर, ये पैटर्न भी बन रहा है। इसके साथ यहाँ पर सस्टेन नहीं कर रहा, कर पा रहा है बैंक निफ्टी, मुझे दिख रहा है। तो उस हिसाब से मैंने यहाँ पर मन बनाया कि यहाँ पर हमको शॉर्ट करना चाहिए। आ, अगर हम करंटली इसको देखते हैं तो अपने कॉस्ट के आसपास 200 400 के आसपास लॉस बता रहा है। स्टे ट्यून, मैं आपको अपडेट करता हूँ। ट्रेडर्स, ये आया हुआ है 495 493, फाइनली नीचे सस्टेन करते हुए दिख रहा है मुझे। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर कहा अपसाइड मोमेंटम के बाद फॉल, अब यहाँ से कंटिन्यू फॉल कर सकता है वो, प्रोबेबिलिटी बहुत हाई है। एक बार ये 20-30 पॉइंट्स एटलीस्ट हमारे रेट से नीचे चला जाए तो हम स्टॉप लॉस भी लगाएंगे और कहाँ टारगेट लगाना है मैं आपको सब कुछ एक्सप्लेन करता हूँ। ट्रेडर्स 484 अराउंड 1500-1600 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। ट्राई कर रहा है स्टेप बाय स्टेप। देखिए traders, step by step step by step follow करने के लिए सिर्फ हमको देखना ये है कि इस लेवल को ब्रेक करना चाहिए। ओके, ये जो है इसका सपोर्ट लेवल है, इसको ब्रेक करना चाहिए। अब ये जिस हिसाब से एंगल बना रहा है, ये जस्ट टच होके आई थिंक एक बार रिट्रेस करेगा, उसके बाद फॉल कर सकता है, या प्रेशर डाउन होगा, वॉल्यूम्स अच्छे आएंगे तो ये लेवल्स को ब्रेक करके इजीली वो नीचे आ सकता है। करेक्ट, हम अपना टारगेट प्लान कर रहे हैं देखिए अगर 450 के आसपास लगाते हैं जो इसका बॉटम है तो वो बहुत छोटा टारगेट 50 पॉइंट्स का टारगेट होगा, अराउंड 4000 के आसपास प्रॉफिट होगा, वो बहुत छोटा टारगेट हो जाता है। 473, 469 के आसपास आया हुआ है, 2800 के आसपास प्रॉफिट बता रहा है। हम्म, देखिए ये अगर हम टारगेट लगाते हैं 300 का तो वो बहुत बड़ा बन जाएगा, करेक्ट। तो इसके बीच का हमको सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा। कौन सा सॉल्यूशन निकाल सकते हैं हम? लेट्स से ये लेवल्स का अराउंड यहाँ का अगर हम टारगेट लगाएं which is 410, 416 actually, यहाँ पर हमने 504 किया तो 414, 414 का हम टारगेट लगाएंगे, ठीक है जी। वेट करते हैं, ये अराउंड 450 या 440 को ब्रेक करता है तो 414 का क्विकली हम टारगेट लगा देंगे। तब तक हमको वेट करना है, रिट्रेसमेंट कर सकता है, लोगों को कंफ्यूज कर सकता है, ये सब चीजें कर सकता है। सो वेट करते हैं, 1500 के आसपास प्रॉफिट बता रहा है। स्टे ट्यून, मैं आपको अपडेट करता हूँ। Traders as of now bank Nifty ऊपर आया हुआ है, 1800 के आसपास लॉस बता रहा है, रिट्रेस कर रहा है ये, but still our job is to protect our capital, तो इसलिए हम यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगा देंगे। स्टॉप लॉस मैं लगा रहा हूँ 595 पे एंड हम टारगेट इसको लगाएंगे लिमिट 515 पे, ओके, 515 एंड 595 ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे यहाँ पर तो R R ratio one ratio one के आसपास चल रहा है। जैसे ही थोड़ा बहुत नीचे आता है, अपने कॉस्ट के आसपास आता है, तो मैं इसको ट्रेल कर दूंगा और मेरा जो स्टॉप लॉस अब मैंने यहाँ लगा रखा है उसको मैं नीचे लेके आऊंगा, करेक्ट। यहाँ पर लगाने का स्टॉप लॉस रीजन ये है ट्रेडर, देखिए अगर इसको ब्रेक कर देता है तो ट्रेंड कंटिन्यू करेगा और ये ब्रेकआउट लेके अपसाइड मोमेंटम दिखा सकता है। अगर मैं छोटे मोटे रिट्रेसमेंट जैसे ये या ये, देखिए अगर मैं यहाँ लगा देता तो इजीली वो हिट करके नीचे निकल जाता, करेक्ट। तो जब आप ट्रेंड के अगेंस्ट, ये मेजर ट्रेंड अगर आप देखोगे आज bank Nifty major trend upside है इसका, उसके ऑपोजिट साइड मैंने ट्रेड किया हुआ है, करेक्ट। तो ये चीजें आपको ध्यान रखना है, प्रिकॉशंस लेके काम करना पड़ेगा यहाँ पर, इसलिए मैंने यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाया हुआ है। अगर अभी ये नीचे आता है ऑलमोस्ट लेट्स से 480 या 85 के आसपास भी आता है, ये लेवल्स को क्रॉस कर दिया तो मैं अपना स्टॉप लॉस नीचे लेके आऊंगा और आर आर रेशो जो वन रेशो वन के आसपास है उसको मैं और बेहतर बना दूंगा, ठीक है। Let's wait. Oh sorry traders, मैंने यहाँ पर गलती से 515 लगा दिया और वो हिट हो गया। अब मुझे अगेन यहाँ पर शॉर्ट करना पड़ेगा 80 क्वांटिटी, मुझे 415 करना था, गलती से वो 515 हो गया। ये 80 क्वांटिटी हम अगेन यहाँ पर, हम्म, चलिए शॉर्ट कर देते हैं 5110 पे। मुझे इसको 415 करना था, गलती से मैंने इसको 515 लिख दिया और ये ट्रिगर हो गया यहाँ पर। तो 510 पे मैंने अगेन शॉर्ट किया हुआ है एंड मैं अपना टारगेट लगा देता हूँ एग्जिट होगा मेरा यहाँ पर 415, लिमिट विल बी 415। एक छोटी मिस्टेक और <laughs> देखिए ये बेफिजुल का मेरा यहाँ पर ट्रिगर हो गया ये और फालतू में एग्जिट हो गया मेरा। लेट्स से दो पाँच सौ रुपये यहाँ पर मेरा एक्स्ट्रा ही लॉस हो गया यहाँ पर। नो इश्यूज, कोई दिक्कत नहीं, हो जाता है कभी कभार। अब मेरा आ, आप ये देखोगे तो ये भी डिफरेंट हो जाएगा एवरेज प्राइस 507। यहाँ पर मुझे 415 लिखना चाहिए था, गलती से मैंने 515 लिख दिया और वो ट्रिगर कर गया उसने। ठीक है, कोई बात नहीं। 534 के आसपास, 2700 के आसपास लॉस बता रहे ट्रेडर्स। स्टे ट्यून, मैं आपको अपडेट करता हूँ। ट्रेडर्स नीचे आ चुका है बैंक निफ्टी 1500 1600 के आसपास। ये गड़बड़ हो गई, ये जो नहीं होना चाहिए था, ये एक्स्ट्रा मेरी ब्रोकरेज एंड टैक्सेस चले जाएगी। बहुत ही सिली मिस्टेक थी जो मैंने यहाँ पर की। फोर वन फाइव के बदले फाइव वन फाइव लिख दिया मैंने और मेरा एग्जिट हो गया था। ठीक है, नो इश्यूज, होते रहता है कभी कभार। 1500 1800 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। टारगेट हमने लगा रखा है 415 का, स्टॉप लॉस five one five ninety five का। वेट करते हैं ट्रेडर, अगर ये 460 को ब्रेक करता है, 460 को अगर ये ब्रेक करता है तो मैं अपना स्टॉप लॉस जो मैंने लगा रखा है 595 पे उसको मॉडिफाई करके नीचे लेके आऊंगा और आर आर रेशो को मैं और अच्छा बना दूंगा यहाँ पर। ठीक है, 473 के आसपास आया हुआ है, 460 का वेट कर रहा हूँ, 460 ब्रेक हो जाएगा तो अपना स्टॉप लॉस मॉडिफाई कर देता हूँ। ट्रेडर्स जस्ट मैंने अभी बैंक निफ्टी का मैंने अपना ट्रेड बताया हुआ है कि मैंने 510 पे शॉर्ट किया हुआ है हमारे टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम चैनल पे नहीं हो तो ये लॉजिक की वजह से, टिप्स के लॉजिक की वजह से ज्वाइन मत होना। वहाँ पर हम कुछ चीज़ें, कुछ डिस्कशन, हेल्दी डिस्कशंस करते रहते हैं, तो ज़रूर ज्वाइन ज्वाइन हो जाना हमारे टेलीग्राम चैनल पे। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम पे। मैं अब सोच रहा हूँ ट्रेडर्स, देखिए ये लेवल्स पे हम लोग ऑलमोस्ट आ चुके हैं, तो मैं अपना स्टॉप लॉस अब इतना बड़ा नहीं देने वाला हूँ, क्योंकि अगर ये जीओटी जैसे रिएक्ट किया इसने तो लॉस हो जाएगा हमारा। सो मैं अपना स्टॉप लॉस जो है यहाँ पर ट्रिपल फाइव, ये जो मैंने यहाँ लगा रखा है 595 पे, इसको मॉडिफाई करने वाला हूँ। एंड seventeen thousand triple five, seventeen thousand triple five पे मैंने अपना मॉडिफाई कर दिया स्टॉप लॉस। ठीक है, रिस्क अभी इतनी बड़ी नहीं लेने वाले ट्रेडर्स हम। स्टे ट्यून, मैं आपको अपडेट करता हूँ। 511 ऑलमोस्ट देखिए ट्रेडर्स 800 के आसपास, 600 के आसपास लॉस चल रहा है। मैंने टेलीग्राम पे 510 का ऑर्डर बताया हुआ है, कंफ्यूज मत हो जाना है। फिर यहाँ पर आप देखोगे कि सर आपने तो 507 पे शॉर्ट कर रखा है, 517 आपने कैसे कहा, तो कंफ्यूज मत होना। मैंने देखिए पहले 504 पे शॉर्ट किया था, गलती से ये ऑर्डर ट्रिगर हो गया और एग्जिट हो गया मेरा ये। फिर अगेन मैंने 510 पे अब शॉर्ट कर रखा है, ठीक है, उसी सेकंड्स के अंदर, उसी मिनट के अंदर आई मीन टू से।
अब ऑलमोस्ट ये फिर ऊपर आ चुका है 800, थोड़ा सा साइडवेज की तरह रिएक्ट कर रहा है ये। अब अपनी रिस्क कुछ एक्सट्रीम हमने नहीं रखी हुई ट्रेडर्स। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे 507 और triple five, that means 50 points के आसपास अपना रिस्क है। एंड 80 से इसको आप कंपेयर करते हो तो 4000 के आसपास अपनी रिस्क है, इसमें ज़्यादा रिस्क नहीं डाल रखी है हमने यहाँ पर। Let's see stop loss hit होता है या नीचे आता है। अगर अब ये 480 470 को ब्रेक करता है तो मैं और अपनी रिस्क कम कर दूंगा। रीजन बिहाइंड दैट ट्रेल करने के लिए देखिए ट्रेडर्स, बार बार ये लेवल से, ये आपको लेवल दिख रहा है, ये लेवल से वो बार बार घूम रहा है। ओके, अब अगर मैं यहाँ पर ज्यादा रिस्क लेता हूँ तो कोई लॉजिक नहीं बैठता है ट्रेडर्स। तो ये अगर लेट्स से कि यहाँ से वो पावर भर के आता है, लेट्स से यहाँ से वो बाइंग लेते हुए आता है ऊपर और यहाँ से ये ब्रेकआउट बनता है, तो फिर कोई सेंस नहीं है ट्रेडर्स में जितना रुकने का, ये लेवल्स के लिए रुकने का। इसलिए मैंने यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा दिया। गलत साबित होता हूँ तो लॉस कम के दे के जाऊंगा, अगर सही साबित होता हूँ तो प्रॉफिट पूरा लेके जाऊंगा। ठीक है, 510, 512 के आसपास चल रहा है, 855, 600 के आसपास लॉस बता रहा है। स्टे ट्यून, मैं आपको अपडेट करता हूँ। ट्रेडर्स, बैंक निफ्टी अपने रेट के नीचे सस्टेन तो कर रहा है, बार बार जा रहा है, बट ये इशू ये है कि ये जो लेवल है, ये लेवल है एक्यूमुलेशन जोन का। ओके, अब हो सकता है कि हम लोग ने शॉर्ट अच्छे लेवल्स पे किया है तो इसलिए अपने रेट के नीचे लाइक सपोर्ट कर रहा है और नीचे ही सस्टेन कर रहा है। इशू इज कि ये इसका है एक्यूमुलेशन जोन। ओके, यहाँ पर एक्यूमुलेशन जोन है, अगर वो वहां से फायरिंग के तरह ऊपर जाता है तो बहुत जल्दी ऊपर चला जाएगा। ठीक है, हमने रिस्क कम ले रखी है वो ठीक है, दैट्स अ पार्ट कि हमने अच्छा आर आर रेशो मेंटेन कर रखा है। अगर आप आर आर रेशो देखोगे तो 1.75 का मेंटेन कर रखा है, बट इसको फॉल होना है तो अब यहाँ से क्विकली फॉल होना पड़ेगा, एल्स तो ये जीओटी की तरह एक्ट कर सकता है। जीओटी का हमने डिस्कस किया हुआ है कि ये ब्रेकडाउन दिया, फॉल, यहाँ पर जर्नल लोग शॉर्ट, हम लोग ने देखो इस लॉजिक से शॉर्ट नहीं किया। यहाँ पर हमने देखा कि ऑलमोस्ट यहाँ पर ट्राई हुआ गैप फिल का, उसके बाद फिर ये लेवल्स के आसपास नहीं हुआ, उसके बाद फाइनली यहाँ पर अब वो कमजोर हो चुका है। स्टिल बैंक निफ्टी का अगर आप बड़ा टाइम फ्रेम देखोगे, लेट्स से 15 मिनट्स देखते हो आप, तो देखिए यहाँ पर आपको दिखेगा एक चीज कि वो एक ही जोन के अंदर है। ठीक है, वो एक ही जोन के अंदर ट्रेड कर रहा है। अगर 30 मिनट्स देखोगे तो और आपको समझ में आएगा। देखिए एक ही जोन के अंदर, तो अगर इसको गिरना है तो यहाँ से प्रेशर डाउन कर सकता है, नहीं तो वो इजीली अपना स्टॉप लॉस लेके जाएगा। ओके, 521 के आसपास आया हुआ है, 520 के आसपास आया हुआ है। देखिए ये ऑलमोस्ट बार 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 ऊपर के लेवल से या तो ये रेजिस्टेंस लेते हुए आ रहा है या तो ये अब क्विकली ब्रेक करेगा अपसाइड। ऑलमोस्ट अगर इसको हम चार्ट ओपन करते हैं फिर से वो गलती से मेरा पूरा बंद हो गया सिस्टम।
इसको हम अगर देखते हैं यहाँ पर, देखिए ये ही लेवल्स है। अब अगेन अगर आप यहाँ पर आप देखोगे तो हमारे रेट के आसपास आया हुआ है एंड ये हम फिर प्रॉफिट में है। सो लेट्स सी, देखना पेंडिंग है कि क्या हम डायरेक्शन जो हमने डिसाइड किया था ट्रेंड के ऑपोजिट साइड ट्रेड किया, दैट्स एग्रीड, बट यहाँ पर सपोर्ट्स कमजोर हो चुके हैं, ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहा है, वो लॉजिक से मैंने यहाँ पर शॉर्ट किया हुआ है। प्लस price action के सेटअप देख के मैंने यहाँ पर शॉर्ट किया हुआ है। ट्रिपल फाइव का स्टॉप लॉस है, टारगेट है फोर वन फाइव का, R R ratio one point seven five का है। लेट्स सी, वेट करते हैं, नीचे आता है तो अपडेट करता हूँ, ऊपर जाता है तो भी मैं आपको अपडेट करता हूँ। सिक्स हंड्रेड देखिए ट्वेल्व हंड्रेड के आसपास अपना थर्टीन हंड्रेड के आसपास प्रॉफिट बता रहा है। ये अगर फोर सिक्सटी को ब्रेक करता है तो मैं अपनी रिस्क और कम कर दूंगा, ठीक है ट्रेडर्स। ट्रेडर्स फोर फिफ्टी सिक्स, फोर सिक्सटी के आसपास आया हुआ है, फोर फिफ्टी सिक्स के आसपास देखिए आपको दिख रहा होगा। टारगेट है अपना फोर वन फाइव का, फोर फिफ्टी थ्री का। हम्म, अब अपना जो स्टॉप लॉस है अगर हम यहाँ पर ही देख लेते हैं, देखिए उसने ब्रेक किया है, वॉल्यूम भी अच्छा दे रहा है। होपफुली अब ये लेवल्स को क्रॉस करके अपना टारगेट दे दे फोर वन फाइव का जो हमने लगा रखा है। अब अपना स्टॉप लॉस जो है ट्रेडर्स हम ये लेवल्स पे लेके आएंगे, विच इज फाइव फोर्टी लेवल्स, यहाँ ये लेवल्स पे फाइव फोर्टी लेवल्स पे, ठीक है जी। ये हम यहाँ पर स्टॉप लॉस देखिए फाइव ट्वेंटी, फोर ट्वेंटी एट के आसपास आया हुआ है, फोर थर्टी फाइव टारगेट है अपना फोर वन फाइव का। इसको मॉडिफाई करके फाइव फोर्टी कर देते हैं, ठीक है ट्रेडर्स। ये हमने फाइव फोर्टी कर दिया। टारगेट है अपना फोर वन फाइव का ट्रेडर्स। इसने अभी लो लगाया है, आई थिंक यहाँ पर आपको दिख रहा होगा फोर फोर्टी थ्री, फोर ट्वेंटी फाइव का लो दिखा रहा है ट्रेडर्स। सिर्फ दस पॉइंट से अपना टारगेट पेंडिंग है फोर ट्वेंटी फाइव, फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास प्रॉफिट चल रहा है अपना। लेट्स सी फोर वन फाइव का जो अपना टारगेट अचीव होता है या फिर टर्न अराउंड ऊपर रिट्रेस करने के लिए ऊपर जाता है। ट्रेडर्स फोर फिफ्टी थ्री, फोर फिफ्टी फोर के आसपास आया हुआ है। देखिए थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट करके फॉल करने की कोशिश कर रहा है। अगर हम एग्जैक्टली फ्यूचर लेवल्स के हिसाब से देखें तो देखिए हमने अभी अपना एंट्री हुआ है लेट्स से ये लेवल्स पे फाइव जीरो फाइव वन जीरो एक्चुअली अगर आप देखें तो हम फाइव वन जीरो स्टॉप लॉस हमने लगा रखा है ये ट्रेड पे फाइव फोर्टी पे, ये लेवल पे फाइव फोर्टी एंड टारगेट हमने लगा रखा है फोर वन फाइव पे, यहाँ ये लेवल्स पे। सो आर आर रेशो थ्री पॉइंट टू फोर का है, ट्रेल करते हुए अभी आर आर रेशो बना है। एक्चुअल आर आर रेशो स्टार्टिंग में वन रेशो वन था, अब उसको हमने मॉडिफाई करते करते ये लेवल्स अभी अचीव किए हैं। फोर सेवेंटी थ्री, फोर सेवेंटी फोर के आसपास आया हुआ है। टू थाउजेंड का अब अपने को प्रॉफिट बता रहा है। टर्न अराउंड हो चुका है, ये ऊपर की तरफ रिट्रेसमेंट कर रहा है। ये ही लेवल्स हैं ट्रेडर्स, देखिए यही लेवल्स हैं जहाँ से मार्केट को सपोर्ट मिल रहा है। सो पॉसिबिलिटी है कि थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट करने के बाद वो फॉल आ जाए। अब देखिए मैंने यहाँ पर स्टॉप लॉस क्यों लगाया हुआ है, स्टॉप लॉस यहाँ पर मैंने इसलिए लगाया हुआ है कि लेट्स से कि वो ऊपर आता है, ये लेवल्स को ब्रेक करता है, ब्रेकआउट जैसे बनाता है, तो फिर इससे ऊपर ज़्यादा सस्टेन, इससे ज़्यादा ऊपर मुझे स्टॉप लॉस लगाने का या रुकने का कोई सेंस नहीं बनता है। अब आप सोचोगे कि मैंने यहाँ पर एग्जिट क्यों नहीं किया जब इतना अच्छा खासा प्रॉफिट। देखिए ट्रेडर्स, मेरा जो प्रॉपर टारगेट था मैंने उसको फॉलो किया है। अगर वो ऊपर आ जाता है, वो नहीं सस्टेन कर पाता है, तो दैट्स नॉट माय फॉल्ट. मैं अपने प्रॉपर टारगेट पे ही निकलता हूँ, कॉम्प्रोमाइज करके मेरा ये आदत नहीं है। प्रॉपर टारगेट पे निकलो, प्रॉपर स्टॉप लॉस पे निकलो, मैं वो रूल्स को फॉलो करता हूँ। 700 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है और ऑलमोस्ट अपने कॉस्ट पे अगेन ये टर्न अराउंड हो चुका है। स्टॉप लॉस लगाया हमने 540 का। अब अपनी इसमें रिस्क कितनी है, 35 पॉइंट्स की, 40 पॉइंट्स पकड़ लो, 40 इंटू एटी, 3200 की रिस्क है इसमें, हमने एक्सट्रीम रिस्क इसमें नहीं ले रखी है। तो स्टे ट्यून, मैं आपको अपडेट करता हूँ। ट्रेडर्स 473, 470 के आसपास आया हुआ है। मैं वेट कर रहा हूँ एक बार ये 455, 455 को ब्रेक करता ही है तो मैं अपना स्टॉप लॉस और ट्रेल करूंगा और मैं अपनी रिस्क और कम करूंगा, आर आर रेशो को भी और बढ़ाऊंगा मैं यहाँ से। ठीक है, सत्ताईस सौ, twenty seven hundred, twenty eight hundred के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। मैं वेट कर रहा हूँ 455, 464, 461 चल रहा है। 455 को ब्रेक करता है तो मैं अपना स्टॉप लॉस और ट्रेल करता हूँ ट्रेडर्स में। देखिए ट्रेडर्स ने जस्ट अभी 455 का लो लगाया, 454.75, वहीं से देखिए बाउंस कर रहा है ये। ये जिसका लेवल है सपोर्ट लेवल ऑलमोस्ट, वहीं से वो बाउंस कर रहा है। एक बार इसके नीचे आ जाए तो हम अपना स्टॉप लॉस और नीचे लेके आएंगे। ऑलमोस्ट स्टॉप लॉस मैं लेके आऊंगा 525 के आसपास। 540 का जो हमने स्टॉप लॉस लगाया उसको ट्रेल करते हुए और नीचे लेके आएंगे, 525 के आसपास आ जाएंगे हम अभी। फोर सेवेंटी सेवन के आसपास चल रहा है, 473, I am waiting for 455। Traders 503, 505 के आसपास आया हुआ है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो ही लेवल्स देखिए, वो ही लेवल से वो क्रॉस करके अपसाइड मोमेंटम दिखा रहा है। कैसा ना ट्रेडर्स, देखिए मुझे, मैं रिलैक्स्ड हूँ, ठीक है, मुझे कुछ दिक्कत नहीं है, मुझे पता है 540 पे आता है तो मेरा इतना लॉस होगा 3000 के आसपास, तो मेरी वो रिस्क एपेटाइट है, मैंने वो ले रखी है। अब मैंने काइंड ऑफ मेरा ट्रेड सेटअप, मैंने लाइक ट्रेड के बारे में मैंने बताया हुआ टेलीग्राम पे, I know बहुत लोगों ने ट्रेड लिया होगा। अब किसने नीचे के लेवल्स पे प्रॉफिट बुक किया होगा, कोई डर रहा होगा, किसी की ट्रेड अभी तक चालू हुआ है, कोई वेट कर रहा होगा कि मैं जब एग्जिट लिखूंगा तब वो एग्जिट करेंगे। तो ये सब चीजें कैसा ना ट्रेडर्स मेरे ऊपर प्रेशर आ जाता है। अब लेट्स से कि 540 हिट हो जाता है, जो बहुत यहाँ से ब्राइट चांस है कि ये टारगेट जिस हिसाब से ये बना रहा है, ये ब्रेकआउट जैसे बनने के लिए सेटअप बन के आया हुआ है, तो बहुत हाई चांस है कि ये 540 पे हिट कर सकता है, करेक्ट। नीचे भी आ सकता है, बहुत हाई चांस है 540 पे ये टारगेट अपना ये स्टॉप लॉस जो है हिट कर सकता है।
तो ये मेरी पॉकेट साइज है, मैंने अपने हिसाब से ट्रेड ले रखा है, मुझे पता है मैं एग्जैक्टली क्या कर रहा हूँ, मैंने किसी को फॉलो नहीं किया, करेक्ट। आप अगर मैं ट्रेड सेटअप शेयर करता हूँ या ट्रेड शेयर करता हूँ कि मैंने यहाँ बाय या यहाँ सेल किया हुआ है, अब आप तो रैंडम हो, आपके लिए तो रैंडम चीज़ है कि यहाँ पता नहीं क्यों सर ने शॉर्ट किया हुआ है या मैंने शॉर्ट क्यों किया हुआ है, क्यों बाय किया हुआ है, एक्स वाई जेड चीज़, करेक्ट। तो ऐसे रैंडम बेसिस पे मेरे ऊपर प्रेशर आ जाता है कि सामने वाला क्या सोचेगा, उसको लॉस होगा। ऑलरेडी आप देख रहे हो लॉकडाउन में प्रेशर है, फाइनेंशियल इश्यूज हैं, तो कुछ एक्सपेक्टेशन से आदमी शॉर्ट या बाय करेगा। अब देखो ऑलमोस्ट 520 के आसपास आ चुका है, 523 के आसपास आ चुका है। मुझे फर्क नहीं पड़ रहा है ट्रेडर्स, ये ब्रेकआउट अगर स्टॉप लॉस भी लगा देता तो मुझे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये मेरा सेटअप है, ये मेरा माइंडसेट है जिससे मैं ये ट्रेड कर रहा हूँ। ओके, आप टिप को फॉलो करोगे तो आपको ये दिक्कत है। अब जैसे आपके सामने अब ऊपर जा रहा है, लेट्स से कि 510 के आसपास, अ, मैंने शॉर्ट किया हुआ है, ये 510 है, अब मेरे रेट से ऊपर जा रहा है तो मुझे पता है एग्जैक्टली मैं क्या कर रहा हूँ, कहाँ स्टॉप लॉस लगाया। आपको वो पता है नहीं पता है। मैंने टेलीग्राम पे मैंने वो भी अपडेट नहीं किया, और मैं ये भी अपडेट इसलिए नहीं करता हूँ स्टॉप लॉस और टारगेट, बिकॉज अगर मैं अपडेट करूंगा तो एग्जैक्टली आप 19-20 वो लेवल्स के आसपास लगाओगे तो वो क्लियरली ऑपरेटर के लिए एक हीट जोन बन जाएगा कि हाँ बॉस वहां पर स्टॉप लॉसेस पड़े हैं, किसी भी किसी भी हालत में हमको वो लेवल तक खींचना है मार्केट को, ठीक है। तो मैं भी उसमें फंस जाऊंगा, तो इसलिए मैं स्टॉप लॉस एंड टारगेट नहीं बताता हूँ। 520, 523 के आसपास आया हुआ है, बहुत ब्राइट चांस है ये लेके आया, ये देखिए लेके गया 3400 रुपीज का मेरा अपने यहाँ पर लॉस। इसको पहले हम कैंसिल करेंगे। ऑल राइट ट्रेडर्स, मैंने अपडेट कर दिया टेलीग्राम के ऊपर भी, 17,540 पे जो हमने यहाँ पर लगा रखा था वो हिट कर दिया। 3400, 3500 का आप राउंड फिगर पकड़ लो, यहाँ पर अपना लॉस हो गया। कहाँ तक गया था ये? 425 तक दिख रहा है आपको, ये 425 कहाँ तक टारगेट था अपना? ये टारगेट था अपना 415 का, नहीं हो पाया, ऊपर चला आया। अब यहाँ पर क्या लगेगा, लोग क्या सोचेंगे, मैं आपको अभी बता रहा हूँ। कमेंट सेक्शन में क्या आएगा, आपको यहाँ पर थोड़ा बहुत बुक कर देना चाहिए था, 3000 4000 प्रॉफिट दिख रहा है तो बुक कर देना चाहिए था। ट्रेडर देखो, मैं वैसा ट्रेडर बिल्कुल नहीं हूँ, मैं प्रॉपर रूल्स फॉलो करता हूँ, टारगेट पे प्रॉपर रुकता हूँ, प्रॉपर स्टॉप लॉस। यहाँ पर ये लेवल पे मैंने जब हम लोग की कैंडल बन रही थी तब मैंने आपको बता दिया कि सर मुझे लग रहा है कि ये टारगेट अपना स्टॉप लॉस जो है ये हिट करेगा ही करेगा, करेक्ट। अब यहाँ पर हिट किया तो क्या मुझे ये लेवल्स पे एग्जिट कर देना चाहिए था? No, absolutely no. Always respect your stop loss and target. क्या गलत हो गया यहाँ पर? गलत देखिए कुछ भी नहीं हुआ ट्रेडर्स। सेटअप क्या था मेरा आप देख लीजिए। हम इसका नहीं देखेंगे कि ये टाइम पे क्या किया था, हम इसका देखेंगे क्योंकि इस बिहाफ में मैंने ट्रेड किया हुआ है। 10:38 पे इस लॉजिक से मैंने ट्रेड किया हुआ है, तो हम देखेंगे 10:38 का कैंडल कहाँ है। 10:38 का कैंडल ऑलमोस्ट आई थिंक ये लेवल्स के आसपास यहाँ पर। ओके, देखिए ये सेटअप को हम लगाते हैं, ये क्लियर हमारा ब्रेकडाउन, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर शॉर्ट क्यों किया, यहाँ पर शॉर्ट मैंने इसलिए किया क्योंकि यहाँ पर जीओटी पहले हो चुका है। यहाँ पर अगर आप देखोगे ये ब्रेकडाउन था, यहाँ पर जनरल लोगों ने सोचा होगा कि नीचे की तरफ गैप फिल होगा, गैप फिल होगा, और यहाँ पर उस हिसाब से मोमेंटम अपसाइड आ गई। ये जो था ये सेकंड टाइम, ये सेकंड टर्न था, ये सेकंड टाइम ये नीचे आने वाला था और यहाँ से फॉल होने वाला था। कौन से कैंडल में ब्रेकडाउन हुआ, 35 का। मैंने जैसे आपको बताया कि मुझे थोड़ा सा ऊपर के रेट पे शॉर्ट करना चाहिए था, बट वो रिट्रेस नहीं कर रहा था। फाइनली मैंने ये लेवल्स पे शॉर्ट किया। ये लेवल्स पे शॉर्ट करने के बाद स्टॉप लॉस थोड़ा मैंने ऊपर कर दिया था, तो मैं टारगेट ये नहीं लगा पाया, टारगेट थोड़ा मुझे नीचे का लगाना पड़ा because of my R R ratio. अब आर आर रेशो के चक्कर में नीचे आया तो सही मार्केट, मेरा सिर्फ 10 पॉइंट की वजह से यहाँ पर टारगेट रह गया और मार्केट ने फिर यहाँ से वन साइड मोमेंटम दिखा दी। हो सकता है कि अब ये ब्रेकआउट जैसे बनाया है यहाँ से, मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा रिट्रेसमेंट के बाद ये फिर अगेन अपसाइड मोमेंटम दिखा सकता है मार्केट, क्योंकि पॉजिटिव है और उसको सस्टेन करने की कोशिश की जा रही है। तो that's it for today. Video अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना। टिप क्यों नहीं देता हूं मैंने आपको ये एक्सप्लेन कर दिया है। मुझे काफी कॉल्स आते हैं, काफी व्हाट्सअप आते हैं कि सर मुझे टिप दे दो, आपकी एक्यूरेसी अच्छी है, ये है। देखिए ट्रेडर्स, टिप देने में मेरा भी नुकसान है। क्या नुकसान है कि मेरे ऊपर प्रेशर बहुत आ जाता है ट्रेडर्स। अगर मैं आपको ये बताऊं कि मैंने यहाँ पर शॉर्ट किया है, अब मैं ये लेवल्स पे था, ट्रस्ट मी मेरे लॉस से 10 गुना ज्यादा मुझे दुख ये है अगर किसने ये लेवल्स पे एग्जिट नहीं किया है, ये लेवल्स पे एग्जिट नहीं किया है, मेरी तरह वो रुका रहा है, मेरे मैसेज के लिए रुका रहा कि मैं मैसेज करूंगा फिर वो एग्जिट करेगा, तो उसका तो लॉस हो गया। क्या मुझे मजा आया किसी का लॉस करवाने में? नहीं। मेरा लॉस हुआ तो ट्रेडर्स वो मेरी मिस्टेक, मेरे पैसे हैं, मेरे लॉजिक्स हैं, तो मैं एक्सेप्ट कर लूंगा, बट मेरे वजह से मेरे टिप आप समझ के, आपको मैंने वो भी लिखा हुआ है स्टडी पर्पस के लिए मैंने शेयर किया है। Still I know few people will take it as an tip, उन्होंने ट्रेड किया होगा, हो सकता है किसी ने लॉस किया, हो सकता है किसी ने यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर दिया। क्योंकि यहाँ पर जब मैंने, आप अगर चेक करोगे टेलीग्राम पे जब मैंने बताया था तो ऑलमोस्ट वहां से वो 60-70 पॉइंट्स नीचे आया है। एक नॉर्मल रिटेल ट्रेडर के लिए बहुत अच्छा पॉइंट होता है, बट स्टिल एक greed नाम की चीज होती है जो लोगों में एब्सोल्युटली भर भर के होती है। तो सब वेट कर रहे होंगे मेरा कि मैं कब एग्जिट का लिखूं और वो लोग एग्जिट करें, करेक्ट हो सकता है ऐसा, मैं अज्यूम कर रहा हूँ, आप कमेंट्स में मुझे पता चलेगा कि एग्जैक्टली क्या हुआ है, ठीक है। तो that's it for today, thanks for watching, will see you in the next video. आज का अपना लॉस है, हमने बुक किया हुआ है 3492 रुपीज।